Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों की sweater Design बता रही हूँ और ये केबल डिज़ाइन है और इस डिज़ाइन को आप बॉर्डर भी बना सकते हो, जैकेट में, कार्डिगन में, baby sweater में। तो फ्रेंड्स चलिए बताती हूँ ये कैसे बनेगा। और इस डिज़ाइन को आप gents sweater, ladies cardigan, jacket, baby sweater, muffler, cap, आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हो। और ये डिज़ाइन हमारी एक फंदे में बनी हुई है। बीच में हमने दो फंदा गैप दिया है, दो फंदा दो फंदा करके हमने उल्टा बनाया है और डिज़ाइन हमारी एक फंदे से बनी है। देखने में देखो कैसा लग रहा है, लेकिन डिज़ाइन एक ही फंदे का है। और ये हमारा फ्रंट है और ये हमारा बैक साइड है। बैक साइड से ऐसे दिखेगा। तो चलिए बताती हूँ कैसे बनेगा। और इसको आप नौ नंबर सिलाई से बनाना, थ्री प्लाई धागा से। इसमें हमने पंद्रह फंदा लिया है, दो फंदा इधर सीधा बनाएंगे और दो फंदा इधर, और बीच में हमारी डिज़ाइन बनेगी तीन, दो दो फंदा का हमने गैप देना है। तो फर्स्ट में हमें देखो कैसे बनाना है। एक फंदा स्लिप करके एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर धागा आगे दो फंदा उल्टा बनाएंगे, एक दो, धागा पीछे एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर धागा आगे दो फंदा उल्टा। तो ये हमारी पहली सिलाई है। पहली सिलाई में ऐसे ही बनाएंगे। देखो दो फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदा उल्टा, ये देखो दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, दो फंदा उल्टा, लास्ट में दो फंदा सीधा। अब ये पहली सिलाई था सीधा साइड, अभी उल्टा साइड है। अब उल्टी तरफ से देखो उल्टा फंदा हम उल्टा बनाएंगे, सीधा फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, ये दो फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा। ये डिजाइन वाला फंदा है, ये एक फंदा उल्टा और ये दो फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, वे लास्ट में दो फंदा उल्टा। ये दोनों साइड में हमने जो दो दो फंदा रखा हुआ है वो दोनों तरफ से सीधा तरफ से सीधा बनेगा, उल्टा तरफ से उल्टा, दो दो फंदा। अब देखो हमारी डिजाइन बनेगी। यहाँ फर्स्ट में हमें दो सिलाई ऐसे बनाना है, एक फंदा स्लिप किया, एक फंदा ये सीधा, धागा आगे, दो फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे। अब धागा पीछे करके देखो एक फंदा ये जो है तो इसको हमें सीधा ऐसे नहीं बनाना है। पहले पहले इस वाले फंदे को देखो, इसको उठाएंगे यहाँ से, ये जो नीचे वाला फंदा है इसको उठाएंगे हम। इसको उठा के फिर इसी पे ऐसे लेंगे। देखो ऐसे लेने के बाद फिर इसको बनाएंगे सीधा, फिर ये वाला फंदा बनाएंगे सीधा। अब ये दो फंदा हो गया। अब धागा आगे, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखो इस वाले फंदे को ऐसे उठाएंगे यहाँ से ऐसे, और इसी को बुनाई करेंगे सीधा, और एक फंदा ये, ये दो फंदा हो गया। ये दो फंदा उल्टा। फिर देखो ये एक फंदा है ना, इसमें से हमें ये वाला फंदा यहाँ से उठाना है। इस धागे को यहाँ से उठाएंगे ऐसे, एक फंदा इसमें बनाएंगे सीधा, फिर एक फंदा बनाएंगे सीधा। अब दो फंदा उल्टा, लास्ट में दो फंदा सीधा। अब ये उल्टा तरफ है, देखो उल्टा तरफ कैसे हमें बनाना है। फर्स्ट में पहले हम दो फंदा उल्टा बना लेंगे। अब ये दो फंदा सीधा, जो सीधे साइड से उल्टा फंदा है वही हम उल्टे साइड से सीधा बना रहे हैं। अब धागा आगे करेंगे। ये एक फंदा डिजाइन वाला था तो ये दो हो गया है। अभी इसको हमें दो का एक करना है। अब ये दोनों फंदा हम एक साथ बनाएंगे। देखो दो फंदा सीधा, अब धागा आगे, ये दो फंदा उल्टा हम एक साथ बनाएंगे। जो फंदा हमने उठाया हुआ है उसको हमें एक साथ बनाना है, दो का एक करना है उल्टे तरफ से। दो फंदा सीधा, अब ये दो का एक करेंगे, एक फंदा हो गया। अब दो फंदा सीधा, अब सीधा साइड से देखो फिर से हम ऐसे ही बनाएंगे। ये दोनों तरफ से हमारी डिजाइन बनेगी। भी दो फंदा सीधा बना लेंगे, फिर दो फंदा उल्टा बनाएंगे। अब धागा पीछे करेंगे। तो देखो अब यहाँ से हमें देखो पहले हम उठाए थे यहाँ से, अब इसको हमें यहाँ से उठाना है। ये फंदा हम देखो उठाएंगे, अब फिर से सीधा बनाएंगे इसको। तो सीधा साइड हमें हर बार ऐसे ही फंदा को उठाना है। एक्स्ट्रा फंदा उठाएंगे यहाँ से, दो फंदा हो जाएगा। फिर उल्टे तरफ से हमें दो का एक कर देना है इसको।
अब दो फंदा उल्टा बनाएंगे। अब धागा पीछे करेंगे, ये देखो इस वाले फंदे को हम उठाएंगे यहाँ से ऐसे, फिर इसको लेकर के फिर इसको भी हम सीधा बनाएंगे। धागा आगे, दो फंदा उल्टा। अब ये देखो यहाँ से उठाएंगे, इसके ऊपर वाला फंदा, ये इस साइड वाला फंदा देखो यहाँ से उठाएंगे ऐसे हम ऐसे, तो इसको भी हम सीधा बना लेंगे। अब ये वाला भी सीधा बना लेंगे। अब लास्ट में दो फंदा सीधा। अब ये हमारा सीधा साइड है। धागा पतला है इसलिए डिजाइन थोड़ा पतला लग रहा है, आप लोगों इसको मोटे धागे से बनाना। अब ये देखो उल्टा साइड है, दो फंदा सीधा बनाएंगे। अब धागा आगे, ये डिजाइन वाला फंदा दो का एक करेंगे हम, तो ये फिर से एक फंदा हो जाएगा। उल्टे तरफ से हमें देखो हर बार ऐसे ही करना है, दो का एक करना है। और सीधे साइड से हम जैसे मैंने आपको बताया एक फंदे में एक फंदा हमें एक्स्ट्रा उठाना है। अब यहाँ दो का एक करेंगे, दो फंदा सीधा, फिर से दो का एक करेंगे, दो फंदा सीधा, अब लास्ट में दो फंदा उल्टा। तो डिजाइन हमारी इसी तरीके से बनेगी। ऐसे ही बनाना है, दोनों तरफ से हमें सीधे साइड से हमें उठाना है और उल्टे तरफ से हमें दो का एक करना है। डिजाइन बहुत प्यारी है और उतना ही आसान ही बनाने में है। तो बन के हमारी रेडी है, इसे हमने बना के रखा हुआ है। ये देखो डिजाइन हमारी बन के रेडी है, जैसे मैंने आपको बताया सेम उसी तरीके से बना हुआ है। ये धागा हमारा मोटा है थ्री प्लाई का और नौ नंबर की सिलाई है, इसलिए ये अच्छा लग रहा है देखने में। और इसको आप लोग ज़रूर बनाइए। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।